नमस्कार दोस्तों, Career with Ashutosh channel में आपका स्वागत करता हूं। मैं आशुतोष श्रीवास्तव आपके समक्ष एक नया वीडियो लेकर उपस्थित हुआ हूं दोस्तों, जो कि allahabadhighcourt की RO/ARO 2021 की ANSWERKEY के ऑब्जेक्शन से संबंधित है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे कि किन प्रश्नों पर ऑब्जेक्शन RAISE किए जा सकते हैं। ये प्रश्न आपके हैं, पाँच प्रश्न हैं चौदह दिसंबर की शिफ्ट वन के। दोस्तों, पहला प्रश्न है, देखिए सतरिया डा, सत्रिय डांस फॉर्म जो है वो कहाँ का है? तो दोस्तों इन्होंने जो है केरल माना है, लेकिन इसका आंसर जो होगा वो आपका क्या होगा? वो आपका होगा आसाम। मैंने देखिए इसके प्रूफ के रूप में आपको ये शो किया है, नितिन सिंघानिया की आर्ट एंड कल्चर की बुक है सिविल सर्विसेज के लिए, उसमें जो है पेज आप देखिए आपके सामने प्रस्तुत किया है, उसमें आपको दिख रहा होगा कि किस पेज पे है। पेज नंबर आपका है सिक्स पॉइंट वन थ्री। ठीक है दोस्तों, तो इसको आप प्रूफ के रूप में लगा सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन है तुलबुल परियोजना, ये गोदावरी नदी पर ना होकर ये झेलम नदी पर है। इस पे इसके प्रूफ के लिए मैंने आपको परीक्षा वाणी की बुक है, पेज नंबर एक सौ अट्ठावन का मैंने आपको स्क्रीनशॉट शो किया हुआ है, इसको आप लगा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हाईएस्ट पे, पेड एथलीट जो है वो आपके कोनौर हैं। ये फेफ फोर्स की वेबसाइट पे मैंने देखिए आपको स्क्रीनशॉट लेके शो किया हुआ है, इसको आप लगा सकते हैं और ये आपका विवादित क्वेश्चन जो है इसको आयोग मानेगा। इसके बाद दोस्तों चौदह क्वेश्चन जो है आपका, चौथा क्वेश्चन जो है इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? इसमें आंसर इंडिया दिया है, जबकि क्या होना चाहिए इसमें फिलीपींस होना चाहिए। दोस्तों देखिए इसमें क्वेश्चन के लिए मैं आपको बता दूं, इसमें जो है भर्ती बोर्ड जो है वो दोनों को मान सकता है। क्यों? क्योंकि हेडक्वार्टर फिलीपींस में है और रीजनल सेंटर इंडिया में भी है। इन दोनों का मैंने स्क्रीनशॉट देखिए इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट की वेबसाइट से जो है आपको निकाल के दिया है, आप ये देख सकते हैं स्क्रीन पे आपको शो हो रहा है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अर्थ क्वेक का वेव का ओरिजिन जो है वो क्या है, एपी सेंटर है कि फोकस है? तो दोस्तों देखिए दिया इसमें एपी सेंटर है आयोग ने, और फोकस आपका वो स्थान होता है जहाँ पर सबसे पहले ऊर्जा जो है निकलती है। लेकिन दोस्तों देखिए अर्थक्वेक वेव जो होती है उसको सबसे पहले महसूस आपका जो किया जाता है, महसूस आपका जो है वो एपी सेंटर पे ही किया जाता है। तो ये दोस्तों इस प्रश्न पे आप चाहें तो ऑब्जेक्शन करें, चाहें तो ना करें, क्योंकि देखिए मैंने आपको एनसीईआरटी का एलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी है आपकी जो है इंडिया फिजिकल एनवायरनमेंट, वो India physical fundamental of physical geography, तो उसमें आप देखिए, तो उसमें आपको मैंने पेज का फोटो स्क्रीनशॉट लेके दिया है, पेज नंबर तेईस का, उसमें आप देख सकते हैं वह स्थान जहां से ऊर्जा निकलती है भूकंप का उद्गम केंद्र कहलाता है, फोकस उद्गम केंद्र फोकस कहलाता है, इसे अवकेंद्र या हाइपोसेंटर भी कहा जाता है। ऊर्जा तरंगें अलग अलग दिशाओं में चलती हुई पृथ्वी की सतह तक पहुंचती हैं। भूतल पर वह बिंदु जो उद्गम केंद्र के समीपतम होता है अधिकेंद्र या एपी सेंटर कहलाता है। अधिकेंद्र पर ही सबसे पहले तरंगों को महसूस किया जाता है। अधिकेंद्र उद्गम केंद्र के ठीक ऊपर नब्बे डिग्री कोण पर होता है। ठीक है दोस्तों, तो अधिकेंद्र या एपी सेंटर पर ही सबसे पहले तरंगों को महसूस किया जाता है।
जबकि जहाँ से ऊर्जा निकलती है वह उद्गम केंद्र या फोकस कहलाता है। तो देखिए ये क्वेश्चन भी ऐसा है जिस पे आयोग का डिसीजन ही फाइनल माना जाएगा। तो दोस्तों ये पांच क्वेश्चन थे जिन पर आपको ऑब्जेक्शन रेज आप कर सकते हैं। यही आपको जानकारी देनी थी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इसे शेयर कीजिए ताकि और भी यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मेरे को प्राप्त होता रहे। Thanking you very much. Keep practicing for the exam. Very best of luck.